नमस्कार किसान साथियों, hello kisaan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे चने की फसल के लिए सबसे अच्छी कीटनाशक और सबसे अच्छी टॉनिक के बारे में। तो किसान साथियों, ये जो आप खेत देख रहे हैं, यहाँ मेरी चने की खेत है। मैंने इसमें दफ्तरी इक्कीस की बुआई, वैरायटी की बुआई किया हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यह पूरे खेत को घेर लिया है। मैंने लगभग इसमें 30 से 35 केजी पर एकड़ का बीज इस्तेमाल किया था, फिर भी इसने पूरे खेत को घेर लिया है। तो किसान साथियों, आज मैं आपको चने की फसल के लिए सबसे अच्छी कीटनाशक और सबसे अच्छी टॉनिक के बारे में बताने जा रहा हूं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो किसान साथियों, अगर हमारी खेत में दो चार इल्लियों का प्रकोप दिखाई दे तो हमें तुरंत ही कीटनाशक का स्प्रे कर देना चाहिए, जिससे इल्लियों से होने वाले नुकसान से फसलों को बचा सके। तो किसान साथियों, यहाँ मेरा खेत में अभी दो चार इल्लियों का प्रकोप दिखाई दे रहे हैं और साथ ही दो चार फूल भी दिखाई दे रहे हैं। तो किसान साथियों, मैं अभी इसमें कीटनाशक का स्प्रे कर रहा हूँ। तो किसान साथियों, कीटनाशक चने की फसल के लिए सबसे अच्छी कीटनाशक FLUTON, जिसमें flubendiamide 20% W G water granule form में उपलब्ध हैं, जो पानी में आसानी से घुल जाता है और चने में होने वाली सभी प्रकार की इल्लियों को ख़त्म कर देता है। तो इसकी डोज की बात करें तो हमें एक एकड़ में 100 ग्राम का स्प्रे करना पड़ता है। 100 ग्राम को हमें 150 से 200 लीटर पानी में घोलकर अच्छी तरह स्प्रे करना है, जिससे चने में होने वाली सभी प्रकार की इल्लियों का ख़त्म हो, हो जाता है। तो किसान साथियों, और चने की फसल में के लिए और एक बात ज़रूरी होते हैं कि हमारी फल फूल के लिए सबसे अच्छी टॉनिक कौन सा स्प्रे करें। तो किसान साथियों, चने की फसल के लिए सबसे अच्छी टॉनिक के बारे में बताने जा रहा हूं। तो किसान साथियों, चने की फसल के लिए सबसे अच्छी टॉनिक samriddhijingo, जो समुद्री शैवाल से बना हुआ एक टॉनिक है, जो हमारी अगर हम फसल में इसका स्प्रे करते हैं तो यह हमारी फसल को तनाव मुक्त कर देता है और नए नए कोपलों का भी विकास करता है और जड़ों का भी विकास करता है, जिससे हमारी चने का पौधा होता है वो फैलावदार होता है और उत्पादन में भी वृद्धि होता है। तो किसान साथियों, आप चने की फसल में अगर फूल की अवस्था में इसका स्प्रे करते हैं या फूल आने से पहले इसका स्प्रे करते हैं तो आपकी उत्पादन में भी वृद्धि होती है। तो किसान साथियों, समृद्धि का jingo का इस्तेमाल हम अपनी फसल में अच्छी फल फूल और अच्छी पैदावार के लिए कर सकते हैं। इसकी डोज की बात करें तो 200 एम एल पर एकड़ है। हम 200 एम एल को 150 से 200 लीटर पानी में अच्छी तरह मिलाकर छिड़काव करना है।
और इसका पंद्रह लीटर टंकी में बीस एम एल स्प्रे करना है। तो किसान साथियों, हम कीटनाशक और टॉनिक को मिलाकर एक साथ स्प्रे कर सकते हैं।